हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बना रही हूँ रसमलाई और मैं किस तरह से बना रही हूँ आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें अपने फैमिली मेम्बर में। तो सबसे पहले मैंने दो लीटर दूध लिया है और दूध को मैं अभी बॉईल कर दूँगी। दूध बॉईल होने के बाद हम इसमें नींबू का रस डालेंगे। तो मैंने दो लीटर में चार नींबू का रस लिया है। तो अभी हम इसको चलाएँगे और हमारा दूध अच्छे से गर्म होने के बाद हम इसमें नींबू का जो रस है वो डालेंगे इसमें। तो दूध जो है अच्छे से गर्म हो गया है, देख सकते हैं। अभी मैंने गैस की जो आँच है धीमी कर दी है और अभी मैं इसमें नींबू का रस डालूँगी और बनाऊँगी छेना, जिससे हमारी रसमलाई बनती है। तो मैंने चार नींबू का रस है वो निकाल दिया है और अभी इसमें थोड़ा सा पानी मिला रही हूँ। ये ऑप्शन है, आप मिला भी सकते हैं, नहीं भी चलता है। तो अभी मैं इसमें एक एक चम्मच डालूँगी और चलाते रहूँगी तो हमारा छेना रेडी हो जाएगा इस तरीके से। हम पानी इसलिए डालते हैं कि छेना जो है हमारा नरम होता है, एकदम सख्त नहीं होता। तो अभी इसको हम अच्छे से चलाएँगे, एक एक चम्मच डालते रहेंगे और इस तरह चलाते रहेंगे तो हमारा जो छेना है वो रेडी हो जाएगा। तो अभी मैंने सारा डाल दिया है। छेना जो है हमारा रेडी हो गया है। अभी हम इसको नीचे ले लेंगे और गैस को बंद कर देंगे। अभी हम इस पे कॉटन के कपड़े से इनको हम निकालेंगे। ये मैंने कॉटन का कपड़ा ले लिया है और इसके नीचे मैंने छन्नी ले ली है। ये देख सकते हैं आप, इस तरह से जो पानी है इसका वो निकल जाएगा। तो इसको हम इसमें ले लेते हैं कॉटन के कपड़े में। आप छन्नी में भी ले सकते हैं, अगर आपकी छन्नी बारीक वाली हो तो। मेरे पास वो नहीं है तो मैं इसमें ले रही हूँ कॉटन में। अभी हम इसको दो घंटों के लिए रख देंगे, जिससे कि हमारा छेना रेडी हो जाएगा। इसमें अच्छे से हम पानी निकाल देंगे। देखिए इस तरह से इसका जितना भी एक्स्ट्रा पानी है वो हम निकाल देंगे, बिल्कुल भी इसमें पानी नहीं रहना चाहिए।
तो मैंने इसको दो घंटों के लिए रख दिया है। इस तरह से जितना भी एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाएगा। अभी देखिए दो घंटे के बाद मैंने इसको देखा है तो इस तरीके का हुआ है हमारा छेना। और अभी हम इसको इस तरह से मलेंगे हाथों से। देखिए फ्रेंड्स, छेना हमारा बहुत ही नरम हुआ है। तो इसमें हम एक चम्मच मैदा डालेंगे, ज़्यादा नहीं। और अच्छे से हम इसको हाथों से मलेंगे इस तरह से। हम हथेली से इस तरह से मलना है। हमारा जो डो है एकदम चिकना बनाना है, तो इस तरह से हम हाथों से मलेंगे। तो जो डो है मेरा रेडी हो गया है और मैं ले रही हूँ दो कटोरी चीनी और चाशनी बना रही हूँ। दो कटोरी चीनी में हम दो कटोरी पानी डालेंगे। अभी हम इसके बना लेंगे। जो भी आपको आकार पसंद हो उस तरीके के हम इस पे गोल बना देते हैं। राउंड आपकी जो भी शेप है आपके अपने हिसाब से बना सकते हैं। मैंने इस तरीके से गोल बनाए हैं और चाशनी में हमें डाल देने हैं इस तरीके से। चाशनी हमारी रेडी है और हमें चाशनी में कम से कम 35 मिनट इसको पकाने हैं। और अभी मैंने लिया है ये केसर। तो केसर में हम दूध मिला के इसको रख देंगे 10-15 मिनट के लिए। ये देखिए इस तरीके से। और ये है ड्राई फ्रूट, तो हम उसमें डालेंगे रसमलाई में। आप अपने हिसाब से कोई भी ड्राई फ्रूट ले सकते हैं। और ये हमारी दूध की मलाई है जो हमने बनाई है। हम दूध को गाढ़ा करके बनाई है इसको। अभी हम इसमें सारे ड्राई फ्रूट डाल देंगे। देखिए मैंने अलग से ये दूध की मलाई बनाई है। हम जितना दूध गाढ़ा करेंगे हमारी मलाई जितनी आपको थिक चाहिए वैसी बन जाएगी। तो मैंने सारे ड्राई फ्रूट इसमें डाल दिए हैं और इसको अच्छे से चला देंगे और इसको हम ठंडा होने के लिए छोड़ेंगे। ये केसर का जो दूध है वो भी हमने डाल दिया है। तो देखिए हमारे दूध का कलर जो है चेंज हो गया है इस तरीके से। अगर आपको वाइट पसंद हो तो आप केसर ना डालें तो वाइट भी रह सकता है। और अभी इसमें मैंने मिलाई है चीनी, दो कटोरी चीनी मिलाई है। मलाई जो है हमारी रेडी हो गई है और अभी हम इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। और देखिए कलर कितना अच्छा आया है। तो बहुत अच्छे तरीके से हम घर पे बना सकते हैं रसमलाई। और इसको हमने ठंडा कर दिया है।
ये देखिए, इस तरीके से हम निकालेंगे बाहर। और मैंने एक कटोरी में हमारी वो मलाई ले ली है जो हमने बनाई थी। और इसमें हम ये देखिए, ये चाशनी से निकाल के इसमें रख दिया है। और इस पे हम और ड्राई फ्रूट डाल देंगे। तो हमारी रसमलाई बहुत अच्छी बनी है, आप भी ज़रूर बनाएँ घर पे। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.